नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पासिंग मार्क का जो केस है उस पर आज आर्डर सुनाया जाएगा। ये इस केस इस केस को तीन मार्च को सुरक्षित किया गया था और इस केस का बहुत विद्यार्थियों को इंतजार है और इस बार स्थितियाँ बिल्कुल बदली हुई हैं। आर्डर किसी भी पक्ष में जा सकता है। कल जो मैंने वीडियो बनाया था, बहुत सारे विद्यार्थियों ने बहुत सारे कमेंट किए और वो केवल संभावनाओं पर आधारित था। पहले तो विद्यार्थियों ने पूछा कि सर आपको क्या लगता है कि किस पक्ष में आर्डर जा सकता है, और इसीलिए मैं इसके बारे में कुछ नहीं बता रहा था और इस बार एग्जैक्ट जानकारी निकल करके भी नहीं आई है। जो मैंने वीडियो बनाया था वो संभावना पर आधारित था। जो भी चीज़ें होंगी आज स्पष्ट हो जाएंगी। इसके बाद में अगली सूचना है यूपी बोर्ड की। लिखा है यूपी बोर्ड की दसवीं और बारहवीं का जो परिणाम है वो जुलाई में आ सकता है। यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट जुलाई से पहले आने के आसार नहीं है, जुलाई में आ सकता है। बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट यूपी बोर्ड की दसवीं और बारहवीं परीक्षा का परिणाम जुलाई से पहले आने के आसार नहीं है। ग्रीन जोन वाले जिलों में मंगलवार से मूल्यांकन शुरू हुआ है। वह वहाँ भी कापी जांचने वाले शिक्षकों की संख्या बहुत कम है। सत्रह मई तक लॉकडाउन के तृतीय चरण के बाद या सभी पचहत्तर जिलों में हालात सामान्य हो जाएं यह भी संभव नहीं दिख रहा है। इससे साफ है कि सत्रह मई के बाद भी सभी जिलों में पूरी तरह से मूल्यांकन शुरू नहीं होगा। सरकार ने सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की जो गाइडलाइन जारी की है उसमें सभी एक लाख छिहत्तर हजार शिक्षकों की एक साथ कापी जांचने की तैयारी है। यहाँ पर लिखा है कि बोर्ड के पूर्व सचिव और पूर्व माध्यमिक शिक्षा निदेशक वासुदेव यादव ने बताया कि लॉकडाउन हटने के पहले मूल्यांकन कराना संभव नहीं है। केंद्रों पर सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पाएगी और शिक्षक तैयार भी नहीं है। मई में पूरी कॉपी जच गई तो किसी तरह जून के अंत तक परिणाम दे सकते हैं, अन्यथा जुलाई में ही रिजल्ट आएगा। इसी तरह से सीबीएसई बोर्ड की भी सूचना है। लिखा दसवीं की परीक्षा पूरे देश में नहीं होगी। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने ट्वीट किया कि सीबीएसई ने पूरे देश में अब दसवीं की परीक्षा न कराने का फैसला किया है। हालांकि उत्तर पूर्वी दिल्ली में परीक्षाएं होंगी। दस दिन पहले इसकी सूचना दे दी जाएगी। और इससे पहले उन्होंने बताया कि शैक्षणिक संस्थान बंद होने के चलते ऑनलाइन कक्षाएं शुरू की गई हैं और कुछ चैनलों को यहाँ पर नाम भी दिए हैं जिससे ऑनलाइन पढ़ाई की जा सकती है। अगली सूचना, इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश के लिए इस बार केवल दो काउंसलिंग होंगी। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ने कहा कि सभी इंजीनियरिंग कॉलेजों में सत्र 2020-21 के प्रवेश के लिए काउंसलिंग का पहला राउंड 15 अगस्त तक पूरा कर लिया जाएगा। पहले यह 30 जून तक पूरा होना था। ए आई सी टी ई की 27 अप्रैल को हुई बैठक में इस बार शेड्यूल में थोड़ा बदलाव किया गया है। साथ ही कहा कि पहले राउंड में अलॉट सभी सीटों पर दाखिला प्रक्रिया पूरा करना अनिवार्य होगा। लॉकडाउन के कारण इस बार सिर्फ दो राउंड काउंसलिंग होगी और खाली सीटों के लिए केवल एक बार मौका मिलेगा। और जो दूसरे राउंड की काउंसलिंग है वो 25 अगस्त तक पूरी हो जाएगी।
तो इसके बाद में एक और सूचना है कि ओबीसी छात्रों को भी सर, सरकार कराएगी आईएएस मुख्य परीक्षा की तैयारी। प्रदेश सरकार ने आईएएस और पीसीएस मुख्य परीक्षा की तैयारी योजना के दायरे में अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जनजाति वर्ग के अभ्यर्थियों को भी लाने का निर्णय लिया है। समाज कल्याण मंत्री रमापति शास्त्री ने बताया कि विभाग की ओर से संचालित छत्रपति शाहू जी महाराज शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान लखनऊ व आदर्श परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण केंद्र अलीगंज लखनऊ में प्रवेश के लिए ओबीसी के विद्यार्थियों के लिए स्थान पहले से ही तय है। प्रदेश सरकार ने शेष केंद्रों में भी ओबीसी अभ्यर्थियों के लिए स्थान निर्धारित करने का निर्णय लिया है। अनुसूचित जाति और सामान्य वर्ग को इस योजना का पहले ही लाभ दिया जा रहा है। अगली सूचना है एकेटीयू की परीक्षा के समय के साथ प्रश्न भी कम होंगे। लिखा है एकेटीयू से संबद्ध इंजीनियरिंग एवं मैनेजमेंट कॉलेजों के छात्रों के लिए अच्छी खबर है। लॉकडाउन की वजह से छात्रों को परीक्षा के दौरान कम प्रश्न हल करने पड़ेंगे। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की ओर से जारी गाइडलाइन के बाद एकेटीयू ने यह निर्णय लिया है। इसके अलावा एआईसीटीई ने एक से पंद्रह जुलाई के बीच परीक्षाएँ कराने के निर्देश दिए हैं। एकेटीयू से संबद्ध प्रदेश के 750 इंजीनियरिंग मैनेजमेंट व बी फार्मा कॉलेजों में पढ़ने वाले ढाई लाख से अधिक छात्रों के लिए राहत भरी खबर है। छात्रों को प्रश्न पत्र में कम सवालों के जवाब देने होंगे, जबकि नंबर उनको उतने ही मिलेंगे। देखिए, यहाँ पर लिखा है कि यूजीसी की गाइडलाइन पर एआईसीटीई की मुहर लग गई है और यूजीसी ने सभी विश्वविद्यालयों को गाइडलाइन जारी की थी कि कोरोना संक्रमण के चलते परीक्षा का समय तीन घंटे से कम करके दो घंटे कर दिया जाए और यूजीसी के इस प्रस्ताव पर अब एआईसीटीई ने भी अपनी मोहर लगा दी है। एआईसीटीई की ओर से जो गाइडलाइन जारी की गई है, संस्थानों को निर्देश दिए गए हैं कि छात्रों की परीक्षा दो घंटे की कराएँ। अगली सूचना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की लिखा है, यूपीपीएससी पीसीएस परीक्षा समय से करा पाना होगा मुश्किल। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के लिए पीसीएस 2020 की प्रारंभिक परीक्षा निर्धारित समय पर करा पाना मुश्किल होगा। आयोग की ओर से सात जून तक सभी परीक्षाएँ स्थगित की जा चुकी हैं और आयोग के कैलेंडर में पीसीएस 2020 की प्रारंभिक परीक्षा 21 जून को प्रस्तावित है, जिसके आयोजन पर संकट मंडरा गया है। तो बहुत सारी परीक्षाओं को पहले ही लोक सेवा आयोग स्थगित कर चुका है, लेकिन पीसीएस प्री की परीक्षा के बारे में कोई सूचना नहीं दी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो हालात इस समय चल रहे हैं तो ये परीक्षा भी करा पाना मुश्किल होगा। कोरोना का असर सभी विभागों में पड़ रहा है और सभी भर्तियों में पड़ रहा है। लिखा पावर कॉरपोरेशन के अभियंताओं की नियुक्ति प्रक्रिया बीच में रुकी। कोरोना लॉकडाउन के कारण पावर कॉरपोरेशन के 248 सहायक अभियंताओं की नियुक्ति प्रक्रिया रुक गई है। अब पावर कॉरपोरेशन अगले महीने चयनित अभियंताओं के दस्तावेजों की जाँच करेगा। पावर कॉरपोरेशन के संयुक्त सचिव इंद्रमणि ने बताया कि विद्युत सेवा आयोग के अंतर्गत सीधी भर्ती के माध्यम से सहायक अभियंता के पदों पर चयनित किया गया था और पंद्रह, सोलह, अठारह मई को कार्यभार ग्रहण करने की कार्रवाई होनी थी। तो ये सब चीज़ें रुक गई हैं और इसके बारे में अगले महीने जानकारी दी जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, आज इतनी सूचना है, बहुत ज़्यादा सूचनाएँ नहीं है और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का जो आर्डर होगा, जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, परिणाम सबके लिए सुखद ही आएगा, किसी को कोई भी परेशानी नहीं होगी। और ये होगी आज का वीडियो, पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।